Hello everyone, welcome to Better Minds. मेरा नाम है शुभम और आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एमसीक्यू सीरीज का लाइफ प्रोसेस चैप्टर का topic number seven, respiration in animals. अभी तक हमने क्या देखा, respiration के अंदर respiration और उसके टाइप्स देखे थे, respiration प्लांट्स में कैसे होता है वो देखा था पिछली वीडियो में, और आज हम देखेंगे respiration एनिमल्स में कैसे होता है। अब इससे पहले respiration से पहले न्यूट्रिशन वाला जो टॉपिक है वो मैं ऑलरेडी पूरा का पूरा कवर कर चुका हूँ। न्यूट्रिशन और उसके टाइप्स को, न्यूट्रिशन प्लांट्स के अंदर, एनिमल्स के अंदर, ह्यूमन बींग्स के अंदर, सारे टॉपिक कवर हो चुके हैं। तो ये अभी सेवन्थ वाला वीडियो है इसका। इससे पहले छः वीडियो जो है वो ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ, अगर अगर वो छः वीडियोस नहीं देखा है तो उनको अटेम्प्ट करो, एमसीक्यूज को अटेम्प्ट करो और बताओ कैसी कैसी लग रही है वीडियोस। तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास आता है कि respiration in amoeba takes place through. Amoeba जो होता है, याद है अमीबा हमारा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, तो जो अमीबा होता है उसके अंदर जो respiration होता है वो किस तरीके से होता है ये हमको बताना है। ऑस्मोसिस के थ्रू वो respiration करता है, अपनी स्किन के थ्रू करता है क्या, या फिर डिफ्यूजन के थ्रू करता है, या फिर स्यूडोपोडिया के थ्रू करता है। तो जो अमीबा है वो हमको पता होना चाहिए कि अमीबा की बॉडी में देखो एक ही सेल है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, तो उसकी बॉडी में कोई बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें तो होने नहीं वाली respiration करने के लिए। तो अमीबा जो होता है वो हमारा डिफ्यूजन के थ्रू जो है वो respiration को करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, डिफ्यूजन। अब आते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के ऊपर, question number two, the respiratory organ in earthworm. Earthworm जो होते हैं हमारे, ठीक है, जो बरसात में आ जाते हैं ना केचुए, अर्थवॉर्म जो होते हैं वो कौन स-, उनके अंदर जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है, मतलब रेस्पिरेटरी ऑर्गन समझे, जहाँ से वो ऑक्सीजन को अंदर लेना है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर जो छोड़ना है, वो वो किस चीज़ के थ्रू करते हैं। उनके क्या गिल्स होते हैं? तो गिल्स तो नहीं होते, गिल्स तो मछली वगैरह के पास होते हैं। स्किन के थ्रू, ट्रेकिया के थ्रू। ट्रेकिया क्या होता है? ट्रेकिया जैसे हमारे बॉडी के अंदर विंड पाइप है ना, ठीक है, जिससे सांस लेने तो ये नाक के थ्रू ये सांस जा रही है, तो जैसे विंड पाइप होता है उसको हम बोलते हैं, विंड पाइप को हम बोलते हैं ट्रेकिया। स्पाइरिकल्स क्या होता है? स्पाइरिकल्स का मतलब होता है बॉडी में कुछ होल्स होना, ठीक है, तो ये चीज़ तो क्या चीज़ होती है, तो जो अर्थवॉर्म होते हैं उनकी वो क्या करते हैं, अपने स्किन के थ्रू respiration करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर, aquatic animals have dash as respiratory organ. Aquatic जो एनिमल होते हैं उनका रेस्पिरेटरी ऑर्गन कौन होता है? तो ये बाकी जितने भी यहाँ पे ऑप्शन है, स्किन, ट्रेकिया, स्पाइरिकल, ये सब तो मैंने बता दिया। तो ऑब्वियसली बात है एक्वेटिक एनिमल पानी में रह रहे हैं तो उन्हें क्या करना है, उनके पास कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि पानी में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है उनको उसको निकालना है। तो यहाँ पे क्या होगा, गिल्स इसका आंसर हो जाएगा। तो जो भी एक्वेटिक एनिमल्स है उनके पास क्या होता है, मैक्सिमम के पास करेंगे गिल्स रहेंगे respiration को करने के लिए। क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर आते हैं, which one of the following is a respiratory organ in insect. Insects जो होते हैं उनके अंदर कौन सा रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है? तो ये तो देखो स्किन तो हुआ नहीं, स्किन तो हमने बता दिया अर्थवॉर्म का होता है, ठीक है। अब आता है ट्रेकिया और स्पाइरिकल। तो जो दोनों के दोनों, ट्रैकिया भी और स्पाइरिकल भी। कुछ इंसेक्ट के पास होगा ट्रैकिया, कुछ के पास स्पाइरिकल, कुछ के पास दोनों होंगे। तो यहाँ पे हमारा क्या होता है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन इंसेक्ट में क्या होगा, बोथ स्पाइरिकल एंड ट्रैकिया। तो स्पाइरिकल और ट्रैकिया दोनों ही उनके पास क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा option number D correct answer है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, respiratory organ of the land animal. Land animal जैसे कि हम भी एक लैंड एनिमल है, तो जो भी लैंड एनिमल होंगे उनका रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या होगा, ट्रैकिया, स्किन या बोथ स्पाइरिकल एंड ट्रैकिया। तो यहाँ पे ये नहीं होगा, उनके पास होता है लंग्स, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। भाई हमारे पास क्या है, हमारे पास लंग्स प्रेजेंट है ना भाई, और respiration करने के लिए, वहीं से तो सांस लेके लंग्स पे ही तो जा रही है ऑक्सीजन, तो ये चीज़ हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर, which one of the following is not a criteria of respiratory organ. Respiratory जो ऑर्गन होता है इन सब में से उसका कौन सा क्राइटेरिया नहीं है, ठीक है। लार्ज सरफेस एरिया, तो देखो जो रेस्पिरेटरी जो ऑर्गन होगा उसका सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा वो उतनी ज़्यादा ऑक्सीजन को ले पाएगा, ठीक है। तो सरफेस एरिया तो ज़्यादा होना चाहिए, इन्होंने बोला है कौन सा नहीं है, तो सरफेस एरिया तो होता है, ये तो सही। थिन वॉल, वॉल जो है वो बहुत पतली होनी चाहिए, तो देखो वॉल बहुत पतली होगी तो एब्जॉर्प्शन बहुत ईजिली होगा। सोचो इतनी मोटी वॉल बना दी, अंदर ऑक्सीजन घुस ही नहीं पा रही है, तो वॉल भी थिन होती है, सही बात है। Rich blood supply, at the end जो हम ऑक्सीजन ले रहे हैं हम उसको लेके कौन जाएगा, उस ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करेगा कौन, तो उसका ट्रांसपोर्टेशन करेगा ब्लड। हमारी पूरी बॉडी में ब्लड घूमता रहता है, ठीक है। तो इसीलिए रिच ब्लड सप्लाई, यानी कि जिस जगह पे तुम्हारा वो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन के पास में बहुत सारा ब्लड भी होना चाहिए, ताकि वो जल्दी जल्दी क्या करे, जो उसने ऑक्सीजन ली है उसको जल्दी जल्दी ब्लड के पास दे दे, तो ये भी होना चाहिए रिच ब्लड सप्लाई। यानी कि तीनों ही ऑप्शन सही है, तो फिर गलत कौन सा ऑप्शन होगा, नन ऑफ the above. तो यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। Question number seven, which of the following has faster breathing rate. किसका ब्रीदिंग जो रेट होता है वो बहुत फास्ट होता है, कौन जल्दी जल्दी से, जैसे मान लो हम तो सांस ले रहे हैं, नॉर्मली सांस ले रहे हैं, कौन ऐसा है जो ऐसे ऐसे जल्दी जल्दी इस करके सांस ले रहा है, ठीक है। तो फिश है, ह्यूमन बींग्स है, लायन है, या फिर इनमें से सबके सब। तो देखो हमको तो जो ऑक्सीजन है वो एयर से मिलती है, बहुत ईजिली हम यहाँ पे ले पाते हैं, लेकिन फिश को क्या करना होता है, निकालनी पड़ती है वो ऑक्सीजन कहाँ से, वाटर के अंदर से। तो इसीलिए फिश का जो ब्रीदिंग रेट होता है वो होता है बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि इससे जल्दी से ऑक्सीजन जो है वो मिल तो रही है नहीं, तो यानी कि ऑप्शन नंबर ए यानी कि फिश जो है वो करेक्ट आंसर है। और फिश क्या, इसमें अगर कोई भी और एक्वेटिक एनिमल आएगा तो उसको भी वहाँ पर आंसर लगा देना। अब आता है question number eight, which one of the following breathe through their cell membrane. कौन अपनी सेल मेम्ब्रेन के थ्रू, मतलब उसकी सेल की जो मेम्ब्रेन है उस मेम्ब्रेन के थ्रू ही ऑक्सीजन ले रहा है, कोई अलग से लंग्स या ऐसा कुछ ऑर्गन उसके पास प्रेजेंट नहीं है, कि अमीबा, पैरामीशियम या प्लेनेरिया। अब देखो ये तीनों के तीनों ही क्या है ना, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, इनके बेचारों के बॉडी बॉडी के पास एक ही सेल है, तो एक ही सेल है, तो ये क्या करते हैं, जो अपनी जो सेल की मेम्ब्रेन होती है उसी के थ्रू क्या कर लेते हैं, ऑक्सीजन को ले लेते हैं। यानी कि हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर है, ऑल ऑफ the above, तीनों ही, ये तीनों ही ऐसा काम करते हैं।
अब आता है option question number nine, multi cellular organism do not respirate through diffusion because, ये कह रहे हैं जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, जैसे कि हम लोग क्या है, हमारी बॉडी में बहुत सारे सेल्स हैं, यानी कि हम क्या है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है वो डिफ्यूजन क्यों नहीं करवा लेते? मतलब जैसे अमीबा करवा रहा है, पैरामीशियम, ये सब लोग डिफ्यूजन करवा रहे हैं, प्लांट्स भी डिफ्यूजन कर रहे हैं, respiration लास्ट वीडियो में बताया था मैंने, ठीक है, तो प्लांट्स भी डिफ्यूजन कर रहे हैं, तो फिर जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है वो कर क्यों नहीं रहे डिफ्यूजन, ठीक है। तो सबसे पहला कि they do osmosis, कि वो डिफ्यूजन इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि उन्हें ऑस्मोसिस करना पसंद है, वो ऑस्मोसिस करते हैं, तो नहीं ऐसा तो नहीं है, ये तो गलत है। अच्छा, diffusion is difficult for them, diffusion हमारे हमारे लिए डिफिकल्ट है। अरे भाई इंसान के लिए आज तक ऐसी कौन सी चीज़ डिफिकल्ट हो गई, कोई चीज़ डिफिकल्ट नहीं है, तो डिफ्यूजन डिफिकल्ट है, नहीं ऐसा भी कुछ नहीं है। अब है diffusion is insufficient to meet their oxygen requirement, कि मतलब अगर हमने डिफ्यूजन के थ्रू ऑक्सीजन ली तो मेरी बॉडी की ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट जो है वो पूरी नहीं हो पाएगी। तो ये है इसका करेक्ट आंसर, यानी कि अगर हमने डिफ्यूजन के थ्रू मैंने अपना respiration को करवाया तो फिर क्या हो पाएगा, हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट है बहुत ज़्यादा, तो डिफ्यूजन के थ्रू मान नहीं पाएगी हमारी बॉडी, हमारी बॉडी कहेगी नहीं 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 भाई ये प्रोसेस के थ्रू तो तुम बहुत कम ऑक्सीजन दे रहे हो, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट आंसर हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन के ऊपर, Which of the following is respiratory pigment in human blood. Respiratory pigment का मतलब होता है कि ऐसी कोई चीज़ जो कि ऑक्सीजन को ट्रेवल करवाए, लेकर जाए इधर से उधर, एक जगह से दूसरे जगह लेके जाए। वैसे तो ब्लड ले जाता है, बट ब्लड के अंदर भी कौन है, मतलब ब्लड तो ब्लड में तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन ब्लड में वो जो काम ले जाने का कर रहा है वो कौन करता है, तो ये तो सबको पता ही है, जैसे पढ़ा होगा जब ब्लड डोनेट वगैरह करने जाते हैं तो उस टाइम पे हीमोग्लोबिन वगैरह चेक होता है, तो हीमोग्लोबिन इसीलिए होता है कि तुम्हारे ब्लड की ऑक्सीजन को कैरी करने की कैपेसिटी कितनी है, तो यानी कि यहाँ पे कौन होता है, हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर जो, एक मिनट मार्कर सेलेक्ट नहीं हो रहा, हीमोग्लोबिन ऑप्शन नंबर बी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन के ऊपर, Which of the following carries oxygen from the lungs to all the body cells very efficiently, मतलब कौन है जो कि हमारी बॉडी से लंग्स से लेके जाता है, हमारी बॉडी के जितने भी सेल्स हैं उनके पास ऑक्सीजन को पहुंचा देगा। तो वही दोबारा ऑक्सीजन को पहुंचाने का काम किसका है हमारा, हीमोग्लोबिन का। तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, हीमोग्लोबिन, क्योंकि भाई क्लोरोप्लास्ट क्लोरोफिल ये सब तो किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, प्लांट के अंदर होते हैं, तो ये तो होंगे नहीं। Question number twelve, haemoglobin is present in, haemoglobin किसमें प्रेजेंट होता है, रेड ब्लड सेल्स में, व्हाइट ब्लड सेल में, आरबीसी डब्ल्यूसी मतलब red blood cell white blood cell, या प्लेटलेट्स में, या इनमें से किसी में भी नहीं होता। तो जो हीमोग्लोबिन होता है वो हमें याद रखना है कि हीमोग्लोबिन किसके अंदर मिलेगा, हमें हीमोग्लोबिन मिलेगा आरबीसीज के अंदर। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन आता है the carbon dioxide produce in the body of the earthworm is expelled from the body through. जो अर्थवॉर्म की बॉडी के अंदर जो उसने respiration किया होगा तो ऑक्सीजन को लिया उसने और उस टाइम पे कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज भी किया होगा। तो कह रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज किस चीज़ के थ्रू करेगा। अब एक चीज़ हमेशा याद रखना, जिस चीज़ के थ्रू ऑक्सीजन को लेते हैं उसी चीज़ के थ्रू जो है ऑक्सीजन जो है वो बाहर, सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बाहर निकलती है। मतलब कोई गैस के रेस्पिरेटरी गैस के अंदर जाने का प्रोसेस और बाहर आने वाली जो रेस्पिरेटरी गैस है दोनों का रास्ता क्या होता है, सेम ही होता है। तो यानी कि अर्थवॉर्म में याद है हमने क्या पढ़ा था, ऑक्सीजन कौन देता है, ऑक्सीजन अंदर जाती है स्किन की बदौलत। तो यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी, मतलब बाहर भी किससे निकलेगी, कार्बन डाइऑक्साइड स्किन के थ्रू बाहर निकलेगी। अब आते हैं question number 14, which one of the following exchange respiratory gases through the skin. इनमें से कौन है जो कि क्या करता है, अपनी स्किन के थ्रू रेस्पिरेटरी गैसेस को एक्सचेंज करता है। तो एक तो तुम्हें पता ही है अर्थवॉर्म, एक और यहाँ पे एग्जांपल दे देते हैं, लीचेस और अर्थवॉर्म दोनों के दोनों क्या करते हैं, अपनी स्किन के थ्रू अपना क्या करते हैं, respiration करते हैं। यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वो हमारा करेक्ट आंसर है, बोथ लीचेस एंड अर्थवॉर्म। तो यानी कि ये हमारा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 15, अब ये है क्वेश्चन तुम्हारे लिए, which of the following have not gills. इन सबके पास क्या है कि कौन ऐसा है जिन, इनमें से कौन ऐसा है जिसके पास ही क्या होते हैं, गिल्स नहीं होते। प्रॉन्स, मसल्स, फिश। अब इसको पहले तो देख लो, पहले एक बार ये पता होना चाहिए इसके लिए कि प्रॉन्स कौन होते हैं, मसल्स कौन होते हैं, फिश कौन होती है, तीनों के तीनों, फिश तो कौन होती है, फिश तो सबको पता है, ठीक है, लेकिन कौन होते हैं ये पता करना है। और इसका आंसर करो कमेंट सेक्शन में, और जिसका भी आंसर करेक्ट होगा तो उसको मैं हार्ट तो दे ही दूंगा, वो हर बार जैसे बताता ही हूँ, तो उससे तुम्हें पता लग ही जाएगा कि किसका आंसर सही है। तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बताओ कि कौन सा आंसर जो है इसका सही हो। So this is the end of this video. I hope कि यहाँ पे जितने भी MCQs है वो बहुत ही अच्छे समझ में आए होंगे। अगर फिर भी MCQ से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो उसको यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में और Instagram पे मैसेज करके ही बता सकते हो। तो चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो और मजे करते रहो।